नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अपनी पर आप देख रहे हैं Tech Rosana जहां हम बात करते हैं उस टेक्नोलोजी की जिसे हम यूज करते हैं रोजाना तो वीवो का V11 Pro ये फोन अभी रिसेंट्टी लॉंच हुआ था जिसके अंदर उन्होंने अमें दिया था अब जो है वीवो ले आया है अपना V11 जो V11 Pro का थोड़ा सा कम स्पेक्स वाला वर्जन है तो V11 वीवो ने आज लॉंच किया है तो इसके अंदर जो डिजाइन लाइनवेज है वो V11 Pro की तरह ही रहने वाली है और इसके फ्रेंट में जो है हमें मिलने वाला है 6.3 इंच का हेलो डिस्प्लेई लेकिन ये जो डिस्प्लेई है ये एक Super AMOLED डिस्प्लेई नहीं होगा बलकि एक LTPS LCD स्क्रीन होगा और क्योंकि ये एक LTPS LCD स्क्रीन है तो इसमें हमें अंडर डिस्प्लेई फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलेगा बलकि वो हमें मिलेगा पीछे की तरह on the back और इसके लाब बात करें इसके इंटरनल स्पेसिफिकेशन की तो इसके अंदर हमें मिलेगा हेलियो का P60 चिपसेट जो कि बहुती एक्सिलेंट मिड रेंज चिपसेट है उसके लाब बात कर लिए इसके बैटरी की तो इसमें मिलेगी एक 3300 मिलियामपार की बैटरी जिसके अंदर में 9W 2M का फास्ट चार्जिंग का सपोड मिल जाएब और उसके लाब बात करें इसके कैमरा इसकी तो पीछे के तरफ हमें मिलने वाला ludzie 16 MP का प्राइमरी कैमरा जोगी F2 अपेचर का कैमरा है और जो हैक 5 MP मेढ पेचर का अहमें मिलेगा प सेंसर साथ ही इसमें हमें मिल जाएगा एक 3.5 mm का headphone jack, एक triple slot हमें इसमें मिल जाएगा, याने दो SIM के साथ में आप एक dedicated micro SD card लगा सकते हैं और बात कर ली जाए इसके colors की तो अभी फिलाब दो colors में इसको launch किया गया है, starry black और एक nebula purple और इसका प्राइज है वो रखा गया है 22,990, याने कि 23,000 के अंदर launch किया है, V11 Pro जो है वो आता है 25,990 पे, तो अगर आप इस phone को purchase करना चाहते हैं, तो उसकी best file link मैंने नीचे description में दिये, वहां से जाके आप उसे purchase कर सकते हैं, तो मुझे बताईए का नीचे comment section के अंदर कि क क्या आप इस phone को लेने के लिए interested हैं या नहीं, तो बस दोस्तों यही था, आज के लिए मुझे उमीद है वीडियो आपको पसंद आए होगा, अगर पसंद आए है तो इसे जरू से like कर देना, आपके family और friends के साथ शेयर कर देना, और नीचे जो subscribe को बटन दिया है, उसे तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए, goodbye